Welcome है आप सभी का मॉर्निंग की इस फ्रेश वीडियो के अंदर। बात करेंगे आज सैटरडे मॉर्निंग को क्या कुछ हाल चल रहे हैं Crypto Market के और क्या कुछ हाल चल रहे हैं ऑल्ट कॉइन्स के, बिटकॉइन, इथीरियम, shiba inu सभी कॉइन्स के बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आप सभी को very good morning, I hope आप सब अच्छे होंगे। और Crypto Market देखें तो Crypto Market बिल्कुल अच्छा नहीं है। और कल एक सबसे बड़ी चीज़ हुई यूएस के अंदर और उसका इम्पैक्ट डायरेक्टली Crypto Market पे पड़ा और यूएस के स्टॉक मार्केट के ऊपर भी पड़ा। तो बिल्कुल कल जो है सीपीआई नंबर्स आए हैं और, और वो जो नंबर आए हैं वो 40 इयर्स के अपने आप में जो इन्फ्लेशन है वो हाई इन्फ्लेशन नंबर आया और वो 8.6% है, जिसका सीधा सीधा इम्पैक्ट पड़ा है Crypto Market पे। और कल इवनिंग और कल नाइट में ही वॉलेटिलिटी हमको देखने को मिल गई थी। 1.20 ट्रिलियन डॉलर पे आ गया है, 3.2% पूरा ग्लोबली मार्केट नीचे गया Crypto Market. और बिटकॉइन 28,000 डॉलर तक फिसल गया था, अभी करंटली 29,385 पे चल रहा है और 2.4% डाउन है। तो जो सीपीआई नंबर्स अपने आप में इतना हाई इन्फ्लेशन आया और इन्फ्लेशन अगर आप देखें एक ऐसी चीज़ है जो बड़े-बड़े मार्केट्स को इम्पैक्ट कर सकता है और किया भी है और आगे भी कर सकता है, ठीक है। तो इन्फ्लेशन तो बहुत ही कहते हैं ना कि एक तरफ इन्फ्लेशन है और दूसरी तरफ Crypto Market जो कि एक डिफ्लेशनरी कहा जाता है। बहुत सारी करेंसीज आपने सुनी होंगी ये डिफ्लेशनरी है। तो इन्फ्लेशन का इम्पैक्ट पड़ता हुआ, ठीक है। और बिटकॉइन की अगर हम हाई लो देखें यहाँ पे 29,387 पे अभी करंट प्राइस ट्रेड कर रहे हैं। Twenty nine, twenty eight thousand nine hundred का लेवल भी बिटकॉइन ने दिखाया, 28,000 डॉलर का लेवल भी दिखाया, 30,000 डॉलर से सीधा 28 पे आया था, ठीक है। और 30,000 डॉलर का हाई हमने देखा। तो कल जो प्राइस ट्रेड कर रहे थे वो यही ट्रेड कर रहे थे, सीधा फिर 28 पे आया और अभी करंट प्राइस 29 पे है। और अगर हम चार्ट देखें बिटकॉइन का तो बिटकॉइन के चार्ट में हमको वॉलेटिलिटी देखने को मिली और बिल्कुल एक बियरिश चार्ट कहते हैं ना जिसको, अगर आप देखेंगे पूरा चार्ट रेड के अंदर है, ठीक है। ये जो लेवल पे हम ट्रेड कर रहे थे वहाँ से सीधा नीचे गिरा है और ये जो लेवल है सीधा 28,000 का लेवल है, ठीक है। तो सीधा एक बियरिश चार्ट हमको बिटकॉइन का देखने को मिला है। और जब बिटकॉइन गिरता है तो आपको पता है सभी करेंसीज पे क्या इम्पैक्ट पड़ते हैं। तो इथीरियम पे भी इम्पैक्ट पड़े हैं, 1700 से नीचे आ चुका है, 1600 पे ट्रेड कर रहा है, बिल्कुल 1677 पे जो है प्राइस चल रहे हैं और 6% जो है इथीरियम के प्राइस डाउन गए हैं। टीथर की बात करें 3% अगर आप देखेंगे, मतलब 3 नंबर पे टीथर है, फोर्थ नंबर पे यूएसडी कॉइन, ये दोनों स्टेबल कॉइन्स हैं जो टॉप के बने हुए हैं। Binance कॉइन भी 290 पे आ चुका है, 290 डॉलर पे चल रहा है और हल्की सी डाउनफॉल है। कार्डानो 0.59 डॉलर पे आ चुका है, 5% कार्डानो भी नीचे गया है। 0.38 डॉलर के साथ रिपल बना हुआ है 7 नंबर पे।
4.8 परसेंट रिपल भी डाउन गया। तो एक रेड मार्केट आज हमको सैटरडे मॉर्निंग को देखने को मिल। और अगर आप देखेंगे Binance यूएसडी 8 नंबर पे है, सोलाना 37 डॉलर के साथ 6.5 परसेंट तक डाउन गई है, डॉज कॉइन 0.07 डॉलर के साथ बने हुआ है और 3.7 परसेंट डॉज कॉइन भी नीचे गया। लेकिन डॉज कॉइन को कल एक वेल ने खरीदा है, 400 मिलियन डॉज कॉइन खरीदे गए हैं। और डॉज कॉइन का मार्केट कैप अगर हम देखें तो बड़ी बड़ी करेंसीज के मार्केट कैप फिसल चुके हैं, ठीक है। 10 बिलियन डॉलर पे डॉज कॉइन का मार्केट कैप है इस बियर मार्केट के अंदर भी, जो कि एक बहुत अच्छा नंबर है। पोलका डॉट का भी 8 बिलियन डॉलर का हो गया है, ट्रॉन का भी नीचे है, एवलांच का भी नीचे है। तो बड़ी बड़ी करेंसीज भी फिसल गई हैं डॉज कॉइन से नीचे। और एक सबसे बड़ा रीज़न है इलॉन मस्क का जो है मनी, इलॉन मस्क के जो पैसे हैं वो लगे हुए हैं डॉज कॉइन के अंदर, तो वो पैसे नहीं निकलेंगे। डॉज कॉइन के लिए पूरा Support है, ठीक है, और पूरा मून तक लेके जाएंगे डॉज कॉइन को। पोलका डॉट की बात करें 8 डॉलर पे आ चुकी है, 9 डॉलर से, और 6 परसेंट नीचे गई है पोलका डॉट भी। और अगर आप देखेंगे यहाँ पे आ, तो पोलका डॉट 11 नंबर पे बनी हुई है। इसके साथ साथ रैप बिटकॉइन 12 नंबर पे, ट्रॉन 0.07 डॉलर के साथ 2 परसेंट नीचे चल रहा है, 30 नंबर पे फिक्स, डाई 14 पे फिक्स, 15 पे एवलॉन्च 22 डॉलर पे 8 परसेंट नीचे गई है और नीचे आ चुकी है। Shiba Inu कल एक ज़ीरो ऐड करने वाला था लेकिन बच गया, बिल्कुल एक ज़ीरो ऐड होने वाली थी। और अगर आप इसका लो देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो 0.4 टाइम 0 10 की जो सीरीज़ है वो चल रही है अगर आप देखेंगे। और क्या हाई लो देखें Shiba Inu ने, तो बिल्कुल अगर आप देखेंगे लो जो हिट किया था Shiba Inu ने 0.00001 005, तो अगर ये 5 मतलब और नीचे गिरता तो डेफिनेटली एक ज़ीरो ऐड हो सकती थी, लेकिन बच गया। वहाँ से बहुत सारे लोगों ने इसको ख़रीदा, एक वॉल्यूम आया इसके, अगर आपने देखा होगा तो बहुत सारे लोगों ने इस पॉइंट पे इसको ख़रीदा Shiba Inu को, और सीधा ये इसके प्राइस पहुंच गए ऊपर की तरफ। 1062 पे तो ऑलरेडी ये चल रहा था, ट्वेंटी टेन ट्वेंटी एट पे अभी ये चल रहा है। तो तो जो एक ज़ीरो ऐड करने की तैयारी Shiba Inu कर रहा था वहाँ से लोगों ने ख़रीदना चालू किया, ठीक है, डिप के अंदर, क्योंकि एक्सट्रीम डिप था, एक ज़ीरो ऐड होने ही वाला था और वहाँ से बहुत ज़्यादा वॉल्यूम आया, लोगों ने ख़रीदा डिप के अंदर। और अभी जो है ट्वेंटी ट्वेंटी एट पे प्राइस चल रहे हैं। और अगर आप देखें 3 परसेंट नीचे है। और Shiba Inu का चार्ट भी एक बियरिश चार्ट अगर आप देखेंगे यहाँ पे, है ना, तो यहाँ तक आ गया था Shiba Inu. और ट्रेडिंग वॉल्यूम अगर अब हम देखें यहाँ पे, ट्रेडिंग वॉल्यूम अभी भी ग्रीन में है, 15 परसेंट तक ग्रीन में ट्रेडिंग वॉल्यूम चल रही है। तो ये कुछ करंट हाल हैं crypto Market और Shiba Inu के बाकी कॉइन्स के आज सैटरडे मॉर्निंग को। तो सबसे पहली अपडेट Shiba Inu को लेके, और Shiba Inu के जो टोकन्स हैं लास्ट 24 our में, कल हमने जो है 36, 38, 39 ये नंबर हमको देखने को मिले थे मिलियंस में।
और इस पर जो है लास्ट 24 आवर के अंदर सिर्फ 84 मिलियन shiba inu बर्न हुआ है। तो ये भी एक लो लेवल है बहुत, क्योंकि मिलियंस वाली बर्निंग से कुछ नहीं होने वाला है और बर्निंग काफ़ी स्लो हो चुकी है। और अगर आप देखेंगे यहाँ पे shiba inu का बर्न रेट भी इंक्रीज हुआ है। अगर आप देखेंगे Shiba Inu burn rate up by 113% as 84 million tokens burned in 24 hour. तो 24 आवर के अंदर जो shiba inu बर्न हुआ है 84 मिलियन, उसकी वजह से shiba inu का जो बर्न रेट है 113% तक बढ़ गया। तो बिल्कुल एक तो Crypto Market बहुत टाइम से हम क्रैश को फेस कर रहे हैं, ऊपर से यूएस की तरफ से कुछ ना कुछ बड़ा अपडेट आता रहता है। अभी पीछे रेगुलेशन वाला जो बिल था वो लीक हो गया, क्रिप्टो बिल, ठीक है। उससे पहले जो फेड की मीटिंग्स हुई, फेड की कोई मीटिंग होती है तब इम्पैक्ट Crypto Market पे पड़ जाते हैं। तो अभी इन्फ्लेशन रीचेज 8.6% इन मे, और सीपीआई के नंबर आपने देखे हैं जो 8.6% अगर आप देखें जो नंबर्स आए हैं वो एक बहुत हाई नंबर है, 40 इयर्स का एक हाई नंबर हिट किया है और उसका इम्पैक्ट भी Crypto Market पे पड़ा। तो कहीं ना कहीं ये जो चीज़ें हैं एक नेगेटिव इम्पैक्ट Crypto Market पे भी डाल रही हैं और इन्फ्लेशन भी एक बहुत बड़ा रीज़न है Crypto Market पे, स्टॉक मार्केट्स पे, ठीक है, एक नेगेटिव इम्पैक्ट हमको देखने को मिल रहा है इन सब चीज़ों का। तो मार्केट में हर सेकंड नए कॉइन्स बन रहे हैं, ये चीज़ आपको पता ही होगा। तो अभी जो है एक बड़ी यहाँ पे डाउनफॉल देखने को मिल रही है और जो E R C twenty token creations हैं, जो ई आर सी नेटवर्क के ऊपर, इथीरियम के ऊपर जो कॉइन्स बन रहे थे वो यहाँ पे ड्रॉप हुए हैं 39% तक इन वन मंथ। तो जितने नए कॉइन्स बन रहे थे उनमें गिरावट देखने को ज़रूर मिली है और जो लंबे टाइम के लिए प्रोजेक्ट्स आते हैं वो तो आते ही हैं मार्केट में, लेकिन जिनको थोड़े टाइम के लिए रहना होता है, स्कैम के लिए आते हैं या किसी और रीज़न के लिए आते हैं, वो यहाँ पे ज़रूर कट ऑफ हुए हैं। और एक अच्छी बात है जो जितने भी आ, जो प्रोजेक्ट काम के है ही नहीं Crypto Market के लिए, वो यहाँ पे ज़रूर 39% तक ड्रॉप हुए हैं और इतनी कमी आई है। टोकन नए जो टोकन नए जो क्रिप्टोज बन रहे हैं वो थोड़े यहाँ पे ई आर सी ट्वेंटी के ऊपर कम होते हुए दिख रहे हैं। और इसका अपडेट हमने आपको कल ही दे दिया था। जो लग्जरी फैशन रिटेलर है वो यहाँ पे एक्सेप्ट कर रहा है क्रिप्टो पेमेंट्स को, Farfetch to accept crypto asset for payments. और इनकी जो पार्टनरशिप हुई है वो क्रिप्टो प्लेटफॉर्म लूनू के साथ हुई है और 60 के अराउंड जो है cryptocurrencies ये एक्सेप्ट कर रहे हैं यहाँ पे, जिनके अंदर बिटकॉइन, इथीरियम, Binance कॉइन, ठीक है। और अगर आप देखेंगे luxury house Farfetch partner with Luno and plans to accept 7 different crypto asset for payment. तो यहाँ पे ये कुछ अपडेट और एक जगह और एक्सेप्टेंस होता हुआ cryptocurrencies का। तो एक टाइम था जब shiba inu और डॉज कॉइन का वॉर चलता था, अभी भी चलता है वॉर, लेकिन डॉज कॉइन अभी भी 10 नंबर पे है, shiba inu 15 पे है। लेकिन अमेरिका के अंदर कुछ नई चीज़ें हो रही हैं और अमेरिकन्स किसको पसंद कर रहे हैं, baby dogecoin and shib.
Americans new choice replacing Dogecoin. तो अब बेबी डॉज जो है टक्कर दे रहा है shiba inu को, बिल्कुल बिल्कुल कड़ी टक्कर दे रहा है। और कोई भी वोटिंग होती है तो बेबी डॉज कॉइन को सबसे ज़्यादा वोट मिलते हैं shiba inu के मुकाबले। तो डॉज कॉइन ने तो जो किया है, डॉज कॉइन तो ऊपर बैठा ही है टेन नंबर पे, लेकिन बेबी डॉज भी कम नहीं है और baby doge one doge coin भी पूरी टक्कर दे रहा है shiba inu को। तो आपको क्या लगता है कि baby doge coin Shiba Inu से भी आगे निकल सकता है, और या फिर shiba inu जैसा रिटर्न बेबी डॉज कॉइन भी दे सकता है? तो एक और बड़ी अपडेट shiba inu को लेके, a big company is likely to invest in Shiba Inu, और ये चीज़ें आ रही हैं सोर्सेज की तरफ से, ठीक है। बिटकॉइन एलएफजी की तरफ से ये अपडेट आया और एक बड़ी कंपनी जो है shiba inu में इन्वेस्टमेंट कर सकती है। अभी ये चीज़ क्लियर नहीं है कौन सी कंपनी है, हाँ, लेकिन अगर फ्यूचर में जैसा कि हमने बड़ी बड़ी कंपनीज की इन्वेस्टमेंट shiba inu में आ सकते हैं और यहाँ पे शुरुआत भी हो सकती है, और जैसे ही वो इन्वेस्टमेंट्स आएंगे तो आप खुद सोच सकते हो shiba inu कहाँ जाएगा। ये बहुत बड़ी चीज़ है और अगर ऐसी चीज़ें होती हैं, बड़ी बड़ी कंपनी shiba inu में इन्वेस्टमेंट डालती हैं अपना, ठीक है, क्योंकि एक एक से ही शुरुआत होगी, अगर एक कंपनी डालेगी तो बाकी कंपनीज भी अट्रैक्ट होंगी। और ये चीज़ यहाँ पे सोर्सेज बता रहे हैं कि एक big company is likely to invest in Shiba. तो नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो Kishu Inu की भी लिस्टिंग हुई है बिटकॉइन एलएफजी के ऊपर। जी हाँ, Kishu Inu is now live world largest crypto data company Bitcoin LFG app and web. तो बिटकॉइन एलएफजी ऐप के ऊपर और वेब के ऊपर जो है Kishu Inu की भी लिस्टिंग हो गई है। अभी रिसेंटली फर्स्ट बर्थडे के ऊपर बेबी डॉज को लिस्ट किया, उसके बाद shiba Inu थर्ड जून को ऐड हुआ है और अब यहाँ पे Kishu Inu को भी ऐड कर दिया है बिटकॉइन एलएफजी ने। Next last and final update की बात करें तो वो है यहाँ पे जैक डोर्सी को लेके, जो फॉर्मर सीईओ रह चुके हैं Twitter के, और जैक डोर्सी बिटकॉइन लवर आप कह सकते हैं एक तरह से। Jack Dorsey announce he is collaborating with the rapper Jay Z. तो कोलैबोरेट किया है जे जेड के साथ और यहाँ पे जो है by launching a Bitcoin academy in Brooklyn. तो एक बिटकॉइन की जो एकेडमी है, एजुकेशन इज़ पावर, ऐसा सोचना है मतलब जैक डोर्सी का। और बिटकॉइन के बारे में अभी बहुत सारे क्रिप्टो के बारे में बहुत सारे लोगों को नहीं पता है। तो एक बिटकॉइन जो एकेडमी है वो ओपन कर रहे हैं ब्रुकलिन के अंदर और इसके लिए कोलैबोरेट किया है जे रैपर जे जेड के साथ जैक डोर्सी ने। तो ये कुछ cryptocurrency news and updates थी। तो I hope इस वीडियो में आप समझ गए होंगे। तो आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम Twitter के लिंक्स हैं, फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लेना, वहाँ भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको मिलते रहते हैं। और किसी भी क्रिप्टो में Invest करने से पहले खुद से रिसर्च कर लें, डबल श्योर हो जाए, वो भी बहुत ज़रूरी है। तो आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।